ओलंपिक में हर एथलीट का ये सपना होता है कि वो अपने देश के लिए गोल्ड जीत कर आए। सोचिए तब क्या हो जब आप गोल्ड मेडल जीत तो लें, लेकिन आपका कोई मेडल अपने दांतों से तोड़ दे, बुरा लगेगा। कुछ ऐसा ही हुआ है ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाली सॉफ्टबॉल एथलीट मियू गोटो के साथ, जिनके जीते गए मेडल को जापान नागोया शहर के मेयर ताकाशी कावामुरा ने अपने दांतों से इतनी जोर से दबाया कि मेडल ही टूट गया। फिर क्या, इस घटना के सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर उनकी आलोचना होने लगी। घटना को लेकर मेयर इतनी आलोचनाओं का सामना कर रहे हैं कि लोग उनसे अब इस्तीफा तक मांग रहे हैं। ओलंपिक्स 2020 में विजेता खिलाड़ी अक्सर मेडल दांत से काटते हुए अपनी फोटो खिंचवाते हैं। कुछ ऐसा ही करने की सोच रहे थे नागोया के मेयर ताकाशी कावामुरा, लेकिन जैसे ही उन्होंने सॉफ्टबॉल खिलाड़ी के ओलंपिक गोल्ड मेडल को दांतों से काटने का पोज दिया, जोश में उन्होंने मेडल को इतनी जोर से दबा दिया कि मेडल टूट गया। इस दौरान वहां मीडिया भी मौजूद थी, जिसके बाद अब टूटे हुए मेडल को लेकर ओलंपिक के प्रशासन द्वारा उन्हें दोबारा तैयार कराने की बात कही गई है। इस वीडियो के वायरल होने और आलोचनाओं के बाद मेयर ताकाशी कावामुरा ने सोशल मीडिया पर लोगों से माफी मांगते हुए कहा है कि वो शर्मिंदा है। उन्होंने कहा कि नया मेडल बनाने के लिए जो भी खर्च होगा वो खुद इसे उठाएंगे। मेयर ने कहा कि मैंने खिलाड़ी का गोल्ड मेडल गंदा किया है, जिसके लिए उन्होंने कई मेहनत की होगी। आईओसी एथलीट कमीशन की मौजूदा सदस्य यूकी ओटा ने भी मेयर ताकाशी कावामुरा की आलोचना करते हुए ट्वीट में लिखा है कि मुझे नहीं पता था इस एथलीट और मेयर में क्या संबंध है, लेकिन इस घटना से ये सामने आ रहा है कि वो एथलीट की इज्जत नहीं करते। ये घटना दर्शाती है कि मेयर ना तो एथलीट की रिस्पेक्ट करते हैं और ना ही कोरोना के खिलाफ बनाए गए नियमों का पालन करते हैं। नागोया सिटी हॉल के एक अधिकारी ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा है कि मेयर ताकाशी कावामुरा के गलत व्यवहार को लेकर उन्हें 8000 से अधिक शिकायतें मिली हैं। अधिकारी का कहना है इन शिकायतों में कावामुरा से इस्तीफा मांगा गया है। हालांकि अच्छी बात यह है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने गोल्ड रिप्लेसमेंट के लिए इजाजत दे दी है, जिसके बाद एथलीट मियू गोटो को जल्द ही उनका नया मेडल दे दिया जाएगा। NewsroomPost के लिए रितिका की रिपोर्ट।